कृष्ण के लड़ू गोपाल सुरूप की पूजा से मिलते हैं दस लाब भगवान कृष्ण के बाल रूप की पूजा होती है बाल रूप को काना, खनया, बाल कृष्ण, बाल मुकुंद, गोपाल कृष्ण, लड़ू गोपाल आदी नामों से जाना जाता है लड़ू गोपाल के एक हाथ में लड़ू रहता है इसलिए उन्हें लड़ू गोपाल कहा जाता है कृष्ण के इस सुरूप की पूजा करने से मिलते हैं दस तरह के लाब एक जिस भी घर में लड़ू गोपाल की मूर्ती है वो घर उनी लड़ू गोपाल का होता है अता उनकी पूजा घर के मुख्य सदस्त के रूप में करने से घर की रक्षा होती है दो लड़ु गोपाल की पूजा और देखवाल किसी बच्चे की देखवाल की तरह ही की जाती है उन्हें समय परिस्नान कराना, नए वस्त्र पहनाना, चंदन लगाना, श्रंगार करना, भोग लगाना और सुलाना यह सभी कार्य करने से ही प्रभू की करपा प्राप्त होती है 3. लड़ु गोपाल की पूजा करने से मनोकामना पूर्ण होती है और व्यक्ति सुखी जीवन जीता है 4. लड़ु गोपाल की पूजा करने से संतान की इच्छा पूर्ण होती है 5. लड़ु गोपाल की पूजा करने से घर में सुख और समरद्धी बढ़ती रहती है 6. लड़ू गोपाल की पूजा करने से घर में positivity फैलती है 7. लड़ू गोपाल की पूजा करने से आध्यात्मिक्ता का विकास होता है और मन मस्तेश्क हमेशा शान्त रहता है 8. लड़ू गोपाल की पूजा करने से मन में आत्म विश्वास बढ़ता है 9. लड़ु कोपाल की पूजा करने से व्यक्ति मन्चाही सफलता प्राप्त करता है 10. लड़ु कोपाल की पूजा करने से घर में कभी भी रोग और शोक नहीं रहता है